Well, Lockup में वो टाइम आ चुका है जहांपे चार्च शीट पाइल करनी होती है हर हफ़ते के स्टार्ट में चार्च शीट पाइल करनी होती है लेकिन इस बार की चार्च शीट थोड़ी सी अलग है वेल क्या पाल रुहादगी की जो जर्नी है लॉक अप की होने वाली है खतम बात करते हैं इस बारे में देख रहे हैं पीफा पूज मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस विदांगी करने को वेल अभी तक हमने देखा कि पिछले तीन हफतों में किस तरीके से सभी लोगों को कॉम है वो लोग उनमें से ही कोई एक जन लेकिन यहां पे अब थोड़ा सा अलग सिस्टम कर दिया गया है बालाट सिस्टम टाइप है जहां पे आपको अकेले जाके एक एक परसन के अगेंस्ट वोट डालना है और इसी बीच जो है नया प्रोमा आउट हो चुका है जहां पे अ लगता है यह काफी बत्तमीज है इन्हें तमीज बिल्कुल भी नहीं है कि बाकी के कैदियों से को कैदी जो है उनसे कैसे बात करें उनके साथ कैसे बरताव करें ना इन्हें जेलर करनकुंद्रा से बात करने की तमीज है काफी बत्तमीज है वो जेलर से भी बात करती है जेल कि वो जेल से लॉक आउट हो जाए लॉक अप से लॉक आउट हो जाए और इसलिए मैं उन्हें नॉमिनेट करती हूँ इस तरीके से अंजली जो है पायल को वोट करती है और और अबिसली वी नो कि पायल की जादा किसी से बनती है नहीं बबीता जो उनकी काइंड ओफ दोस्त लेकिन अब जितने लोग है कहीं न कहीं लग रहा है maximum votes पायल के अगेंस्ट आने वाले है और इसलिए पायल का क्या लॉक आउट होना तै है कि पायल की जर्नी इस हफते खतम होगी आपको क्या है इसके उपर कहना आपका क्या है ओपीनिन क्या आपको पायल पसंदारी है बे इस हफते कौन हो सकता है लोक आउट ये नीचे कॉमेंट्स में लिखना मत भूलना I'll see you guys soon तब तक के लिए take care